आज हमारे साथ एक बहुत ही खास मेहमान हैं, लॉर्ड अहमद, लॉर्ड तारिक अहमद, जो यूके के उप विदेश मंत्री हैं। क्या खास है लॉर्ड अहमद के बारे में? सबसे पहले तो क्या ये जोधपुर के मूल के हैं, इनका ननिहाल जो है वो जोधपुर में है। दूसरा, इनको एक सिरायत मिली है, और वो कौन सी सिरायत? विंबलडन। वैसे तो विंबलडन टेनिस के लिए जाना जाता है, लेकिन लॉर्ड अहमद को विंबलडन की जागीर मिली है एक तरीके से। लॉर्ड अहमद, बहुत ही इंटरेस्टिंग है, जो आपका राजकीय चिन्ह है जो आपको मिला है उसमें दो मोर हैं।
जी।
<laughs> तो मेरे को लगता है ये मोर की आवाज़ आपको यहाँ जोधपुर खींच लाई है, जो आपका ननिहाल है। लेकिन हम जोधपुर की बात करें उसके पहले मैं आपसे एक चीज़ पूछना चाहती है चाहती हूँ जो हर हिंदुस्तानी के जहन में है। जिन लोगों ने 200 साल पहले 200 साल के लिए हमारे पे हुकूमत की, उसी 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 गवर्नमेंट में, उसी देश में दो ऐसे लोग हैं, आप और जो आपके प्रधानमंत्री हैं, जो भारतीय मूल के हैं, और एक तरह से अब आप उनकी हुकूमत में शामिल हो गए हैं।
मैं ये नहीं कहूँगा हम उनकी हुकूमत में शामिल हैं, हम उस हुकूमत के हिस्से हैं।
हिस्से हैं।
और प्रधानमंत्री जनाब ऋषि सुनक जो हैं वो तो प्राइम मिनिस्टर की हैसियत से उनका तो बड़ा अहम रोल है। मगर आपने जो जिक्र जिस तरह किया है कि ये कनेक्टिविटी इंडिया से भारत से किस तरह से हुई है, और आपने वो दो मोरों का परिंदों का भी जिक्र किया है, बल्कि जब वो क्रेस्ट जो मेरा as Lord Ahmad of Wimbledon जब बनाया गया था उस वक्त पूछा गया था मुझसे कि आप अपनी ख़ानदान की तारीख़ के बारे में बताएं। तो उस वक्त जब मैंने अपनी वालदा मोहतरम, खुदा उनको हर रंग में दर्जन बुलंद करे उनके, जब मैंने उनका जिक्र किया जोधपुर, तो वो जो हमारे आर्टिस्ट होते हैं वो लेके फिर उन्होंने पेश किया कि ये परिंदे जो हैं जोधपुर से भी हैं, विम्बलडन से भी उनका ताल्लुक है। और आपने वो पीकॉक्स का भी देखा है कि वो जो हैं किस तरफ वो मोरनियाँ जो हैं वो भी एक हिंदुस्तान के हिस्से के रिफ्लेक्शन है, क्योंकि मेरे पिताजी जो थे वो गुरदासपुर के थे, पंजाब के। तो इस रंग में वो एक बड़ा गहरा ताल्लुक है।
बिल्कुल, मतलब पिताजी आपके गुरदासपुर के थे, माँ आपकी जोधपुर की थी। किसने सोचा होगा इतने साल पहले जब देश का विभाजन हुआ था कि उनका बेटा आगे जाके देश का वहां उप विदेश मंत्री बनेगा?
नहीं, ये देखें, जिस जो मेरा दफ्तर है जहाँ मैं बैठता हूँ वो इंडिया ऑफिस कहलाया जाता है, फॉरेन ऑफिस में। और बल्कि ये वही ऑफिस है जहाँ से जब ब्रितानी हुकूमत इंडिया के ऊपर राज करती थी वहाँ से वो राज चलाई जाती थी। अब एक जनरेशन के अंदर, और जब मैं पहले अपॉइंट हुआ था 2017 में, जो पहली चीज़ है, और मेरी अम्मी के साथ मैं बैठा, कहती हैं तारिक बेटे देखो कि यहाँ हमारी शुरुआत थी आज एक जनरेशन के अंदर आप यूँ हम इंडिया के साथ ब्रितानी ताल्लुक़ बढ़ा रहे हैं एक मंत्री के हैसियत से, और वो बड़ा एक अहम है। तो आपको अगर कभी मौका मिले आई आप लंदन, तो मैं आपको दिखाऊंगा वही काउंसिल चेम्बर जो है, वही इंडिया ऑफिस है, वो मेरा अब दफ्तर है।
कितनी बड़ी बात है इतिहास के लिए कि वही जहाँ से वो हुकूमत थी वहाँ से ही आप वहाँ बैठे हैं और हर जो भारतीय है उसको देखकर एक तरह से हमारे को गौरव होता है कि हमारे कोई भारतीय मूल का जो शख्स है वो वहाँ पर प्राइम मिनिस्टर बना है और आपके जैसे उप विदेश मंत्री बने हैं। लेकिन जोधपुर पे आते हैं, जोधपुर मतलब आप कितने सालों बाद आए हैं?
जी
76 इयर्स पहले आपकी यहाँ से चले गए थे आपका परिवार, और फिर पाकिस्तान गया और फिर विभाजन हो गया और वहां से वो इंग्लैंड चले गए।
जी
कैसा लगा अपनी मिट्टी में आके, अपनी मिट्टी की सुगंध में, पीकॉक्स को भी देख के, मोर को देख के, कैसा लगा आपको?
नहीं, बड़े मेरे इस वक्त जो जज्बात हैं उनका इजहार करना बहुत मुश्किल है। मैं ये बात इस वक्त यहाँ ये महल में भी आके, मुझे याद है मेरे नाना मरहूम, वो उस वक्त जो महाराजा उमेद सिंह थे, उनके कोर्ट में थे, वो ट्रेजरर के हैसियत से काम किया करते थे। जो उनके पिताजी थे अहमद खान साहब, वो भी थे, वो फिजिशियन थे, उनका भी रॉयल कोर्ट से ताल्लुक़ था। तो लाजमी बात है इतने सालों बाद, एक जनरेशन के बाद वापस आना। आपने अभी जिक्र किया था कि इतना अरसा गुजर गया है, क्या मेरे पिताजी, मेरी माताजी की सोच उस वक्त क्या थी कि शायद वो भी तसव्वुर नहीं कर सकते थे। जब पिताजी मेरे यूके पहुंचे थे उस वक्त उनके पास हर चीज़ गुमा हो रही थी, सिर्फ पाँच पाउंड थे। मगर ये मेरे मुल्क की भी मैं फ़ख्र से कह सकता हूँ, ब्रितानी मुल्क की एक बहुत बड़ी ये खूबी है कि अगर आप इस वक्त देखें, आपने मेरा और सिर्फ ऋषि जी का जिक्र किया है, मगर हर शोबे में, हर काम में आप देखेंगे वो लोग जिनका ख़ानदानी ताल्लुक, एक पारिवारिक का ताल्लुक इंडिया के साथ था, वो हर प्रोफेशन में आगे बढ़ रहे हैं।
बिल्कुल। और हम जहाँ पर हैं उमेद भवन पैलेस में, उसी पैलेस में आपके जो पिताजी नाना जी हैं और जो आपके नाना जी के पिताजी थे, उन्होंने इसी पैलेस में यहाँ पर उन्होंने ही, जैसे आपने बताया ट्रेजरर थे, तो कुछ कुछ यादें, कुछ बात याद है परिवार की, कुछ यादें होती हैं, कुछ एक कुछ हमारे साथ शेयर कीजिए।
मेरी जो नानी जान थी वो हमेशा बल्कि हमसे मजाक किया जाती थी कि तौर तरीके जो है हमने ब्रिटिश राज से नहीं सीखे थे, वो हमारे खूनों में थी। और बल्कि वो अक्सर जिक्र करती थी कि कभी जब वो घर से निकलती थी बड़ी तैयार होके जेवर पहन के, तो उस वक्त जो रॉयल कोर्ट के जो वहाँ काम करते थे वो अपनी पीठ मोड़ लेते थे और लंबे से दुपट्टे खींचते थे। और कहती थी वो फिर घर से महल के गेट से उस वक्त वो जो कैरेज खड़ा होता था उसको विक्टोरिया कहते थे, क्वीन विक्टोरिया के पीछे, तो कहती थी हम ना ऊपर कुछ पहनते उन्हीं कपड़ों में मगर हम सीधे उसके अंदर घुस जाते थे। और वो बड़े एक फ़ख्र के साथ बताया करती थी कि उठना बैठना, तौर तरीके सलीके, और वो हम अपनी अम्मी में भी देखते थे। अम्मी भी छोटी थी मगर बहरहाल उनको भी याद था और वो अक्सर कहती थी कि जो महाराजा उमैद सिंह थे उनके साथ मेरे उनके अब्बा का कितना एक गहरा ताल्लुक था। और बड़े जब वो जोधपुर की बात करती थी, उनके आंखों में, उनकी बातों में, उनके लफ्ज़ों में, उनकी आवाज़ में वो जो एक बचपन की प्यार होती है, मोहब्बत होती है, वो जाहिर होती थी।
बहुत ही सुंदर यादें हैं जोधपुर की। और खैर जैसे हमने कहा कि लॉर्ड तारिक अहमद का जो ननिहाल है वो जोधपुर है और आज हम उमेद भवन में उनसे बात कर रहे हैं जहां इनके नाना एक टाइम यहाँ पर काम किया करते थे। लॉर्ड अहमद, एक चीज़ और पूछना चाहेंगे क्योंकि अभी का बहुत ही ज्वलंत मुद्दा है, आप जैसे कई दूसरे भी भारतीय मूल के लोग हैं जो इंग्लैंड में आना चाहते हैं पढ़ाई के लिए, वीज़ाज का बड़ा मसला है। अभी की अभी आपकी जो सरकार है उसने कहा है कि जो वीज़ाज है उसमें वो जो डिपेंडेंट्स हैं उनको नहीं दिया जाएगा क्योंकि बहुत ज़्यादा इमिग्रेशन हो रहा है, इमिग्रेशन रोकना चाह रहे हैं। लेकिन एक तरफ जो इमिग्रेंट्स हैं वही तो आप जैसे I mean लोग हैं वो एक तरह से कितना योगदान दे रहे हैं अर्थव्यवस्था को, वहाँ की कल्चर को, बहुत कुछ हो रहा है। तो क्या सोच है इसमें, और क्योंकि आप और ऋषि सुनक एक तरह से इंडिया से इतना ताल्लुकात रखते हैं, क्या ये सोच, आपकी राय क्या है इसमें और क्या सोच है सरकार की?
पहली चीज़ तो बुनियादी बात यह है कि हर माइग्रेंट कम्युनिटी में, उसमें हिंदुस्तानी भी, पाकिस्तानी भी, यो भी साउथ एशिया से आया है, अफ्रीका से आया है और उन्होंने यूके को अपना मुल्क बनाया है, उन्होंने साथ साथ उस मुल्क की तरक्की की तरफ भी उनका बहुत बड़ा हाथ है। जो आपने बात की है वीज़ा की, वो सिर्फ एक थोड़ी बदल आई है। पहली चीज़ ये अंडर ग्रेजुएट ऑफ़र है कि वहाँ अंडर ग्रेजुएट्स वो वैसे की वैसे ही है कि आप वहाँ आएँ, आप अपनी तीन चार साल की पढ़ाई मुकम्मल करें, बल्कि उससे बढ़ के दो साल का अब ऑप्शन ये भी है, दो साल पहले हमने इसमें तब्दीली लाए थे कि आप वहाँ काम भी कर सकते हैं। उसमें हमारा फ़ायदा है यूनिवर्सिटीज़ का, जो इंसान आ रहा है वहाँ पढ़ रहा है उनका ज़ाती फ़ायदा है, मगर वो सिर्फ एकेडमिक क्वालिफिकेशन लेके नहीं मगर काम का भी एक्सपीरियंस लेके फिर अपने मुल्क वापस जा सकते हैं। पहली बात तो ये है। दूसरी चीज़ यो रिसर्च और पीएचडी के जो स्टूडेंट्स हैं, और रिसर्च में यूनाइटेड किंगडम, बरतानिया और भारत का बहुत गहरा ताल्लुक है, बल्कि ये मेरा जो दौरा है इसके ऊपर भी ख़ास तवज्जो दे रहे हैं। और अगर आप ये अभी कोविड के हवाले से देखें, यो रिसर्च कैपेबिलिटीज़ ऑक्सफोर्ड की थी, यो सीरम इंस्टीट्यूट जो पूना में था, उनकी मैन्युफैक्चरिंग, उसमें भी दिखाया गया है कि ये जो एकेडमिक और रिसर्च कोलैबोरेशन है दोनों ब्रितानिया और भारत के दरमियान बहुत अहम है और बहुत ज़रूरी है दुनिया भर के लिए। यो आपने सिर्फ यो एक बदल लाए हैं, यो एक साल के लिए आते हैं वहाँ स्टूडेंट्स पढ़ने के लिए, मास्टर्स करने सिर्फ एक साल के लिए। उनमें ये है क्योंकि उनमें अक्सर कुछ ऐसे लोग, ये सिर्फ भारतीय नुक्ते से नहीं मगर पूरी मुल्कों को मिला के जाहिर हो रहा था कि कुछ ऐसे इंस्टीट्यूशंस हैं कि वो काम करके पूरा अपना कोर्स पूरा नहीं कर रहे, तो इसमें थोड़ी तब्दीली लाई गई है। मगर जो मेन तब्दीलियाँ ला रहे हैं वो इसलिए नहीं है, जायज़ इमिग्रेशन में हमारे मुल्क को, बरतानिया को बहुत फ़ायदा हुआ है। जो इलीगल इमिग्रेशन है उसको हम रोकना चाह रहे हैं। मगर मैं आपको यकीन दिलाता हूँ, जो स्टूडेंट ऑफ़र है बरतानिया की तरफ से, ख़ास तौर पे जो हिंदुस्तानी स्टूडेंट हैं, आप हमारी एन एच एस की तरफ देखें, वो डॉक्टर्स जो हैं अक्सर या तो वो ब्रिटिश इंडियन ओरिजिन के हैं या British Pakistani, British Bangladeshi, British Sri Lanka। तो साउथ एशिया का इन्फ्लुएंस बहुत भरे है हमारे ऊपर, बहुत बड़ा है यूके की N H S health service. मगर इसी तरह बहुत ज़रूरी है कि जो फ्लो है प्रोफेशंस में वो भी जाए रखें। तो हम चाहते हैं कि और स्टूडेंट्स आएँ, इसलिए हमारी ऑफ़र बढ़ी है। बल्कि अगर आप अभी के स्टेटिस्टिक्स देखें, सबसे जो बड़ी स्टूडेंट पॉपुलेशन यूके में इस वक्त अब चीनी चीन की तरफ से नहीं है, भारत की तरफ से।
जी बिल्कुल। तो इसलिए बस ये एक लास्ट मेरा आखिरी सवाल ये है कि भाई क्या उसमें थोड़ा सा, क्योंकि अभी लग रहा है कि बहुत स्ट्रिक्ट होने वाला है, सख्त होने वाला है, क्या सख्त रहेगा या थोड़ा सा लिबरल होएगा?
नहीं नहीं, सख्त इस रंग में है कि जो जायज़ काम के लिए जायज़ तरीके से यूके आना चाहते हैं उनके लिए हमेशा हमारे मुल्क के दरवाजे खुले हैं। उसमें हमें भी फ़ायदा है, उनको ज़ाती तौर पे भी फ़ायदा है और उनके अपने मुल्क को भी फ़ायदा होता है। अगर आप देखें, आपने मेरे ही परिवार के बारे में किया था, उस वक्त बुलाया जा रहा था, ये उस वक्त पुराने एम्पायर के मुल्क थे, यो कॉमनवेल्थ बना है, मुख्तलिफ जगह से दुनिया भर से ब्रितानी उस वक्त सरकार ने बुलाया है लोगों को। मेरे अब्बा जान जो थे पाँच पाउंड के साथ आए थे, उन्होंने रेलवेज़ पे काम किया, मगर उन्होंने साथ साथ अपनी तालीम को भी बढ़ाया। उन्होंने यूनिवर्सिटी में पढ़, बल्कि इंग्लिश लिटरेचर पढ़ी थी पहले, फिर अकाउंटेंट बने। वो जो तालीमी बुनियाद है किसी की भी ज़िंदगी के लिए, वो एक बहुत अहम बुनियाद है। बल्कि अब्बा जान मरहूम हमें, मेरे पिताजी हमेशा कहते थे कि आप तालीम ऐसी चीज़ें आप दुनिया भर में कहीं भी लेके जा सकते हैं। तो जहाँ तक मेरी अपनी मुल्क का सवाल है, हमारी हुकूमत का है, हमें पता है कि हमारी अक्सर ऐसी यूनिवर्सिटीज़ हैं जो दुनिया भर में पहचानी जाती हैं और हम चाहते हैं कि वाकई में जो सबसे ज़हीन लोग हैं वो आएँ, वहाँ पढ़ें और उनमें उनका भी फ़ायदा हो। मगर उसके साथ साथ जो हम तब्दीली लाए हैं वो सिर्फ एक कैटेगरी है जिसमें हम चाहते थे कि तब्दीली आए, मगर बाकी यहाँ तक वो हैं ऑफ़र, बल्कि पिछले दो तीन सालों में हमने वो ऑफ़र बढ़ाई है।
जी बिल्कुल, क्योंकि कई, कई लोग जैसे आप कह रहे हैं कि तालीम के लिए आते हैं, तो लेकिन तालीम के लिए आते हैं, बहुत पैसा खर्च करते हैं, उनके माँ बाप चाहते हैं कि दो तीन साल शायद वहाँ पर काम भी करें, कुछ एक्सपीरियंस ले, ताकि उन जब वापस अपने मुल्क लौटते हैं तो उनके जो प्रॉस्पेक्ट्स हैं वो, वो और अच्छा कर सकते हैं, क्योंकि उन्होंने दो तीन साल बाहर काम भी किया है।
जी जी
तो जो वर्क वीज़ा है जो स्टूडेंट के साथ जुड़ा हुआ है, उसको लेकर जाहिर है कि यहाँ के लोगों को कुछ कंसर्न्स थे।
नहीं नहीं, उस रंग में जैसे मैं बता चुका हूँ, अर्ज़ कर चुका हूँ कि जो अंडर ग्रेजुएट्स आते हैं उनका उसी की उसी तरह है और वो अपने अंडर ग्रेजुएट्स मुकम्मल करके वो अगर उनने अप्लाई किया हुआ है उनको वो ऐसी जॉब मिल जाती है अपने प्रोफेशन आगे बढ़ाने में, वो वो उसी तरीके से अपनी जगह वो स्कीम खुली रहेगी। सिर्फ ये जो तब्दीली लाए हैं वो एक कैटेगरी में है, मगर इससे ये नहीं, और मैं आपकी बात मानता हूँ बहुत ज़रूरी है, और मैं समझता हूँ जैसे आज आपने मुझसे पूछा है कि ये सरकार की भी ज़िम्मेदारी है कि हम भी दुनिया भर में अगर ये थोड़ी बहुत एंग्जाइटी आई है, थोड़ी बहुत फ़िक्र है, हम इसको डायरेक्टली एड्रेस करें। और मैं आपको यकीन दिलाना चाहता हूँ कि यूके है, था और हमेशा रहेगा ऐसा मुल्क जहाँ हम चाहते हैं कि भारत से और दुनिया भर से ऐसे लोग आएँ जो अपनी भी पढ़ाई के बारे में सोचें, अपनी तालीम और पढ़ाई की तरफ सोचें, और हम चाहते हैं कि उनमें उसका भी फ़ायदा, हमारे मुल्क का भी फ़ायदा, और अल्टीमेटली जिस मुल्क से वो आ रहे हैं और उसमें भारत भी बहुत अहम तरीके से गिना जाता है कि उस मुल्क की भी आगे बढ़ाई होगी।
बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। तो आ, इनका ऐसा परिवार है लॉर्ड अहमद का कि जैसे उन्होंने बताया कि पाँच पाउंड लेकर उनके दादाजी गए थे और कुछ भी नहीं था, और पिताजी वहां पर गए थे, कुछ भी नहीं था, और आज हम देख रहे हैं कि उसी मुल्क के उप विदेश मंत्री वो बन गए हैं।
पिताजी,
बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बात करने के लिए लॉर्ड अहमद।
It was a pleasure. बहुत बहुत शुक्रिया आपका भी।